पूजा शर्मा उत्रप्रदीश विदासभा चुनाव की तीसरे चुरण का चुनाव प्रच्वार का आज अंतर दिन है और आज शाम चुए बजो के बाद चुनाव प्रच्वार थम ज़ाएगा इस चुरण में यूपी की 16 जिलों के 69 सीटों पर 20 फरवरी को मतदान होगा ब पर्याग राज में भव्यकुमब और धिव्यकुमब का आयुजन करने का सौभा के भी हम लुगों को प्राप्त होता है गए वायो बेनो आप याद करिये आज ही जा मैं आपके यहां सभा में आ रहा था इससे पहले में करहल में लेंपुरी करहल में मैं आज सभा का है वी पार्ति के मैदान से बाहर जा रहा है तो फिर पुरी लडाई तो भारती जनता पार्टी पहले जीत चुकी है याद करिये पांच साल पहले क्या इस्तिती थी आस्ता के सम्मान के साथ क्या खिलवाड होता था और प्रतेग नागरिक की सुरक्सा के साथ भी क्या खिलवाड होता था ये किसी से चुपावा नहीं जब मैं मेंपुरी से कानपुर के लिए प्रस्तान किया तो मुझे बताया गया कि आज एंदाबाद की नहेले ने वहां के ब्लास्ट के लिए जिम्मेदार तमाम उन अपतरादियों को रातंगबादियों को मौत की सजा और कड़ी सजा दी है जिन्होंने कभी एंदाबाद को देलाने का कारिक किया था पायोगे नो सुरक्सा सब को सम्मान सब को लेकिन तुस्ती करण किसी का नहीं यही तो भारती जन्ता पार्टी का मिसन है और इसी मिसन के साथ हम लोग जब 2017 में यहां पर आये थे उस समए भाईोबेनो हमने कुछ कहा था मैंने तब भी कहा था कि भारती जन्ता पार्टी जो कहती है सोग करके दिखाती है हमने कह था कि हम आएंगे मंदिर वही आजा यूद्या में मंदिर निर्मान का काम फ्रारान हो गया न कोई संदे है क्या क्या आयोध्या मैं राम मंदिर का कार यह समाजवादी पार्टी कॉंग्रेस या बोजन समाजवादी पार्टी के लोग करपाते यह कार भी जैसा कहा गया था उसके रूप कार भी समयवत दंग से आगे वड़ रहा है और भायो बेनो दो हजार तेईस के अंतमे जब अयोध्या मैं राम ला की भब्य मंदिर में भग्वाद्वाद्वाद्वाद्वाद्वाद्वाद्वाद्वाद्वाद्वाद्वाद्वाद्वाद्वाद्वाद्वाद्वाद्वाद्वाद्वाद्वाद्वाद्वाद लोग राम मंतिर का निर्मान कराएंगे राम मंतिर पर ताला । सोग करके दिखाया है वह यगे नो पांच साल पहले प्रदेश किस्ते दिख्या थी हर तीसरे दिन एक दंगा होता था कर्फ्यू लगता था जगे जगे अराजकता भेलती थी और प्रदेश में ना परव और प्यवाद ठीक गंग से मनाई जा सकते थे ना पहन बेटियां सुरक्षित थी और विकास के कार्यों में किस कदर टकैती पड़ती थी या किसी से छुपावा नहीं है गरीब कल्यान कारी योजनाओं में किस कदर लूट मस्ती थी ये किसी को किसी का पता नहीं वायो बेंओ पांच साल के पाथ जब हम लोग अपना रिपोर्ट कार्ड लेकर के चुनाओं में आपके पास आए हैं मैं आपसे पोछेना चाता हो क्या पांच साल पेहले आपको अनवरत और मिरवाद विज्री मिल पाती थी क्या पांच साल पहले-पहले मिलती थी क्या आज तो मिल लैं ओगी न कोई कटोती नहीं होती होगी न वरतमान में पूरी दुनिया करोना महामारी की चपीट में है वह योग पेनो करोना के कारण दुनिया के अंदर लाथ ओं लोगों की मौत भी है भारत के अंदर करोना से बचाओ के लिए परणान मंत्री मोदी जी के नित्रतों में जीवन को बचाने और जीविका को बचाने का भिकारे हुआ है और कानपूर से जादा इसको कौन देख सकता है कि भाईओ-पेनों कानपूर में तो करोना के कारां सरवादिक लाब कानपूर में अगर किसी विधानसवा सीट को प्राप्त हुआ है तो मेट्रो के कारण गोविन आपके कल्यानपूर विधानसवा सीट को सरवादिक लाब हो रहा है मेٹ्रों का समचालन ब्रणान मंत्री जी ने यही कानपुर मे आ करकिस का सवारंब किया करोना भी कानपुर मेट्रों की रफ्तार को ठाब नहीं पाया था हमने जीवन को भी बचाया जीवी कामों को भचाने का काम भी किया और हम लोगों ने पूरे प्रदेश के अंदर फ्री में टेस्ट फ्री में उपचार फ्री में वैक्सीन कितने लोगों ने वैक्सीन ली है पीछे तक जिन लोगों ने वैक्सीन ली है क्या आप लोग ले चुके हैं? उस पार सभी लोगो ने वैक्सिन ले दी है. वैक्सिन का कोई पैसा दूनी मांगा किसी ने? वैक्सिन फिरी है ना. और वैक्सिन का प्रभाव क्या है मनुने? टीसरी वेप कब आई? कब चली गई? कोई पता नहीं लटा. टीसरी वेप कोम प्रवंदन को जो मौडल उत्तर प्रदेश ने दुनिया के सामने दिया है उसकी सब्वक्त सराना हुई है यह आपके आस्तरी बात से हुआ है और भायो बेनो करोना में करोना कालखंड में आपने एक बात और देखी होगी कि फ्री में वैक्सीन और सब को वैक्सीन तो लगाया गया लेकिन डवल इंजन की सरकार है डवल डोज रासन का भी प्राप्त हुआ होगा हर गरीब को डवल डोज रासन का रासन के नाम पर किसी ने पैसा तो नहीं दिया ना फ्री में रासन मिला है ना भायो बेलो पहले की सरकार में ये रासन का पैसा ये बिजली का पैसा ये दवा का पैसा कहां चला जाता था यही पैसा चला जाता था समाजवादी पार्टी के इत्रवाले मित्र के घर में कहां जाता था और इसी लिए हम लोगोंने पांच वर्ष के अंदर गरीब कल्याण करी योजनाओं का लागतो प्रदेख नाकरिक को देने का काम किया ही विकास की योजनाओं को मजबूती के साथ आगे वढ़ाने का कारे किया ही लेकिन साथ साथ भायो बेनों हमने ये भी तै किया है जब तक एक भरस्ताचारी पेशेवर माफ्या और अप्रादी अपना नंग तांडो करते रहेंगे तब तक विकास का कोई मतलब नहीं इसने सरकार ने एक हाथ में विकास की चड़ी ली और दूसरे हाथ में बुल्डोचर की स्टेरिंग को भी पकड़कर की प्रदीस में अनुरत चलाने का काम किया है आज आप देख रहोंगे विकास के कारे में कोई बादा नहीं मेट्रो का संचालन हो रहा है कानपूर को फिर से एर कनेक्टिमिटी के साथ जोड़ दिया गया है और कानपूर मा गंगा क्यसी इन किरपा कानपूर पर है याद करिए कानपूर का सीशा मोव नाला 14 करोड लीटर सिवर गिराता था ये गंगा मैया में पिशली बार अप्रदान मंत्री जी को अमंतित किये थे और चाहां पर सिवर गिरता था आज वहाँ पर सेल्पी पाइंट पना हुआ है आज गंगा मैया कानपूर में अविरल है निर्मल है अपना अस्रिवाद दे रही है और खोग फलने का अस्रिवाद दे रही है और अस्रिवाद ये भी दे रही है कि हमारे यहाँ पर अब करोना नियंतित होगा तो कानपूर में एक रिवर फ्रंट का भी निर्मान होना चाहिए यही गंगा मैया की अस्रिवाद है भायोगे नो एक काम करेगा कौन ये काम करेगी डौलिंजन की सरकार जब केंद्र में और प्रदेश में एक विचारदारा कर एक पार्टी की सरकार होगी तो विकास कारे केजी के साथ आगे वढ़ेगा लेकिन भायोगे नो विकास की पहली सर्थ ओती है सुरक्सा आपने पांच साल में पृदेश के अंदर कई कर्फ्यू लगते वे देखा है क्या ने तो चुड़े अड़ी बाद के लिए कर्फ्यू लगता था कानफुर में तो तेजना फहलती थी अराजकता फैलाना कुछ लोग अपना जन्मसित अधिकार समझते थे पस्यूत्तर प्रदेश में ब्यापारी प्लाइन करता था बेटियां स्कूल नहीं जा पाती थी मेलाए बाजार नहीं जा पाती थी और जिस प्रकार का तांडो पूरे प्रदेश के अंदर था पांच साल में प्रदेश में एक भी दंगा नहीं हुआ है पांच साल के अंदर प्रदेश में दंगों के कागर्ण कर्फियू नहीं लगा और भायो बेलो पांच साल के अंदर दंगा और कर्फियू नहीं लेकिन कर्फियू की जगए कावण यात्रा ने ले लिया है और बंबाजी की जगे आज कावड यात्री जब निकलता है हर हर बंबं का नारा लगा करके निकलता है तो ऐसे लगता है जैसे सियू के भक्ति में लीव हर उत्तर प्रदेश वासी आज सियू का गड़ बंकर के तरप्रदेश के विकास में अपना योगदान दे रहा है वायो दे लो आज मैं आपका आवान करने के लिए आया हूँ याद करिए समाजवादी पार्टी की सरकार पांच साल तक थी पांच साल में इन्होंने 18,000 गरीबों को भी मकान नहीं दिया और भारती जंता पार्टी की डालिंजन की सरकार ने पांच साल में 45,50,000 गरीबों को एक-एक आवास उप्रक्त कराया है दो करोर 61,000 गरीबों को एक-एक 140,000 प्रक्त करवाया है परियाथ विजली, सबको विजली और निर्वाथ विजली के लक्से को प्रत किया है आज प्रदेश एक्सप्रेस वे बन रहा है याद करिए लखन और कानपुर के बीच भी एक नया ग्रीन फिड एक्सप्रेस वे बन रहा है और किसली सरकारों के समय याद करिए हर कस्वे में, हर जन्पद में पिसली सरकार में अपनी प्रविडिके इंडरूप, तमंचा बादियों को और कट्टा बनाने बादों को जनम दे दिया था आज तो कानपुर में डिफैंस कोरिडोर बन रहा है और डिफैंस कोरिडोर के मात्यम से जब तोपे बनेंगी तो कार्णफुर का नौजवान उन तोपों को ले करके जब भारत की सीमा में जाकर के दुस्मन को गर्चेगा तो फिर पूरा भारत एक बार फिर से कह उठेगा भारत माता की जैके नावों के साथ और आपको उसी के साथ जोड़ने के लिए आज हम सब यहां पर पस्तित वे हैं भायों बेनो भारती जंता पार्टी प्रथम दो चरण में प्रचंड गोहमत के साथ सरकार गनाने की और अक्रसर है तीसरे चरण में बीस फरवरी को चुना होने है और मैं आपका उहान करने के लिए आया हो बारती जंता पार्टी पिछली बार बिना किसी वेद्वाव के प्रदेश के अंदर पचीस करोड जंता को सुरक्सा देने पचीस करोड जंता को विकास की युजनाओं के साथ चोड़ने पचीस करोड लोगों को गरीब कल्याणकार युजनाओं के साथ जोड़ने परदेश की बेटिょऔं को और परदेश की बेहनों को सुरक्सा पृदान करने और परदेश के अंदर सांती, सुहार्द और संब्रिदी का मार्ग प्रसस्त करने की सामय अगरा अकुसर हुआ है तो उसके पीछे कारण था कि भारती जनता पार्टी ने कानपुर की कल्यानपुर और गोविन नगर सीट पर विजय प्राप्ट की थी और मैं एक बार फिर से आपका आउहान करने के लिए आया हूँ आप इन दोनों बिनासवा सीटों पर भारती जनता पार्टी को विजय बनाएंगे सभी लोग सेमत है याद करना मुझप्प नगर के दंगों के लिए जिम्मेदार ब्यक्ति समाधवादी पार्टी के प्रत्यासी बन करके एक बार फिर आपके बीच आये हैं देखो हमने तो अपना काम किया जिन लोगों ने मुझप्प नगर के दंगाईयों का सपोर्ट किया था सरकार ने अपना काम किया उनके लिए अब बारी आपकी है कि जो लोग दंगाग करवा करके प्रदेश में विकास में बादक बनते थे अराजकता पैदा करते थे उन्हें क्लीन चिड देते थे उन लोगों को दुवारा विदांसवा में जाने का उसर कता ही मत भी जीएगा आप सभी सेहमत हैं सभी लोग सेहमत हैं उस पार भी उस पार भी और सड़क के इस पार भी भाईयों बेनों दोनों हाथ प्ला करके मेरे साथ बोलेंगे दोनों हाथ प्ला करके जहां तक मेरी आवाद चा रही है उस पार के लोग भी दोनों हाथ प्ला करके दोनों हाथ प्ला करके बोलेंगे भारत माता की भारत माता की भारत माता की नहाग ईसना माइग! नहाग ईसना माइग!